नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अति थी का English meaning क्या होता है? अति थी का English meaning होता है guest, अति थी और convive. इसे हम example से समझते हैं, example. Here the guest did not consider it appropriate to go to someone's house empty-handed. उदाहरन, यहां अति थी किसी के घर खाली हाथ जाना ठीक नहीं समझा. इसे के साथ इस वीडियो में बस इतना ही, अब आप मुझे comment box में बताईए, घर का English meaning क्या होता है? Thank you.